हेलो फेंड्स आएम राहूल एंड वेल्कम तो दे चैनल इसी एली एबरीबडी केन लर्ण इंग्लिश तो सवागत है आपका इस चैनल पर इसी एली हर कोई अंगेजी शीख सकता है और आज हम डिसकास करने वाले हैं कुछ सेंडिस को कल हमने टूबी प्रेजेंट सडी समझाबी होगा हमें सेंटे साखर बनाने के से तो आज हम तूबी फ्यूचर का प्रेक्टिस सेशन लेकर आया हूं प्रेक्टिस क्लास लेक्चर लेकर आया हूं ताकि आप अच्छी से प्रेक्टिस कर सकें इसकी भी और आई तिंक मैं समझता हूं कि इसकी प्रेक्टिस करन स्टार्ट करने से पहले कि अभी तक और आप पहली बार है तो करपया चैनल को सस्क्राइब कर लें और जो घंटी का बटन है उसको भी आप दवा लें नीचे घंटी का बटन है और इसको all पर किलिक कर लें ताकि वीडियो की latest notification आप तक पहुंच सके और मेरा अनुरुद है कि आप इसकी first class है अगर आप नए है चैनल पर तो आप introduction सादा आपके लिए यूस्पल होंगी और आपको आइडिया हो कि आखर अंग्रेजी कैसे सीखने है मैंने उसमें क्लियर बताया है कैसे आप प्रेक्टर्स करेंगे अपने मिक्स्ट ग्रामर के प्रेक्टर्स करें ग्रामर उतनी मुलब हाई-लेवल ग्रामर नहीं क्य면 क्यों बढ़ेंगे तो आपको इंटरर्डक्ट informations कि दीडियल सकता है उसके बाद आपको नाम कि क्लास चेकलास समार बहों देख लीजिये इसके सेंडिस नाइए उसकी प्रेक्टर्स कीजिये ताकि आप भी बोल सके और आपको भी कोज़शे सेरी रहा हूं मैं आपको कराऊंगा तो आज की क्लास एक्साइज क्लास है और साथ है मैं भॉक्वी लेकर आयां प्रैक्टिस के साथ में तो आप भॉक्यूब लिख लीजए और इसका इस नहीं सोट अच्छा Сाथ ताकि आप भॉक्व कु लिख सकें और अप याद कर सकें या उसकी सेंटिंस बना सके क्योंकि जब आप इसके सेंडिस बनाओगे तो आपको बॉक अपने आप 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 याद हो जाएगी आपको अलग से याद करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी स्टार्ट करते हैं आज की सेशन को तो आज सबसे पहले बॉक अप को देख लेते हैं जलवाईवए पुरोल मीन से इसमस लगांड दिये चैलेंज जी अशक्राइब सेह तो इस बोकफ का ज्यादता इस पोकन में यूज करते हैं इस यह सब्द आपके लिए चुस किया है वॉक्प चूस कि है कि आप भी दिर दिर को हो जाए आपकी ग्रामर होई रहे है साथ प्रेक्टिस करें और फिर से से सन्लेकर आया हूं कि ज्यादत ज्यादा आप लोग प्रेक्टिस कर सकें अगई अब करेंगे तो फ्यूचर ने करेंगे मैंने बताया था का होगी कि का मनलब कलर ओप सट कलर ओप एंड जहां बीच भारत की जलब आयू भारत के राज यह हम कहें कि देश की संपत्ती यह सब कैसे आएगे सब से पहले यहाईगी जलब आई तो मैंने जलब आई की मीनिंग्ग्ड यहां ल आभ, और भारत आपको पता हिए है बिल लेंइन इंडिया हम भारत मैं रहते हैं न िन्युच में लखाए अंडिया इंडिया डैff भारत 17 सबनाना असटार्ट करते हैं तो भरत की जंसंख्या सरी भारत की जलवाईय अलग होगी ओके स्टार्ट करते हैं सेंडिस बनाना है ओके सो क्या लगना है मुझे भारत की जल बायू ओके भारत की जल बायू मतलब क्लाइमेट ओफ इंडिया ओके भारत की जल बायू ओके ऐसी बनाएंगे जैसे मैंने लखा भारत की जनसंग्या ओके तो सब्जेक्ट कहा है सब्जेक्ट यह है लास्ट में तो पॉपलिशन ओफ इंडिया मद्य पर्देश की राजधानी कैपिटल ओफ इंडिया शट का कलर कलर और ओफ शट तो मैंने इस प्रकार की मैंने प्रेक्टिस कराई है तो भारत की जल वायू अलग होगी अलग होगी ओके सब्सक्राइब आएंगे मैंने क्या लखाया है क्लाइब मेट आफ इंडिया सेंटेश थोड़ा बड़ा लंबा है तो जगा स्पेस ज्यादा लेगा क्लाइब मेट आफ इंडिया बिल वी बिल के साथ दी क्या हैगा डिफरेंट ओके बन गया सेंटेश थोड़ा लंबा है लेकिन आप स्पोकन में यूज कर सकते हैं और मैंने लॉंग सेंटेश में इसलिए लह रहा हूं तोड़ा सा कि आपको जब सेंटेश कोनी कठें डिफिकल्ट से बना पाएं या फर हमारे पास इजी सेंटेश भी है वह द्याल होगा हम द्याल होंगे साथ दवल हो गया है उसका नाम अच्छा होगा तो यह इजी स्पोकन के तो आप बहुत अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं लेकिन मैं समझता हूं कि थोड़ा एक डिफिकल्ट इंडिया विल वे डिफरेंट भारत की जनसंख्या भारत की सरी जलबायू मैं जनसंख्या बोल रहा हूं बारबार भारत की जलबायू अलग नहीं होगी अलग नहीं होगी ओके क्या बनाएंगे क्लाइमेट ऑफ इंडिया हम लोग दाका भी यूज कर सकते हैं लेकिन इस्पोकन की तौर पर हम लोग ग्रामर को पढ़ता है या पर हम यहां दाका भी यूज कर सकते हैं क्योंकि यूनिक है चलो लगा लो अच्छी वाद है और क्या भारत की जन्ज संख्या स्वरी भारत की जलबायू भारत की जलबायू अलग नहीं होगी क्या बनाएंगे बिल दा क्लाइमेट ऑफ इंडिया अलग होगी अलग होगी अलग होगी बी डिफरेंट तो इचली क्या है कि तीनी सेंटिंज में अपना बोर्ड फोलो फिल हो गया लेकिन मैं कोसिस करोगा इसको मिटा देता हूं थोड़ा सा क्योंकि हमारे पास स्पेस की कमी है तो मैं एक फिर से अनुरुत करता हूं कि आप फिर से इसके स्कीन सॉट ले लिए अच्छा सा ओके इस आपने स्कीन सॉट ले लिया है तो मैं इसको रब करता हूं क्यूंकि इडिस वेरी इंपोर्टेंट क्या भारत की जल वायू अलग नहीं होगी बहुत बड़ा सेंटेंस है थोड़ा सा क्यूंकि जल वायू कव अलग नहीं होगी बड़ात की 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 जल वायू कव अलग नहीं होगी भारत की जलवायू, कैसे अलग होगी, अलग होगी, ओके, विल, सॉरी, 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 गड़े, त ख्यूरी, हाव कुश्चन बड़ créer एका, how will climate of India, we, different, sentence में पूरा, की बॉर किचे से इअल है। आप लोग टीड़ भारत की जल वायू, कैसे, अलग नहीं होगे ओके हैंने बना दिया हाउ विल दी किसी में दा नहीं लगा है तो टेंशन मतले न आप लगा ले न ओफ इंडिया क्लाइमेट ओफ इंडिया नोट वी डिफरेंट सेंटेस बड़ा है इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हो दे है यहां दाल लगा लो और कहां लगा यहां नहीं लगा तो यहां भी आप लगा लगा ठीक है ओके सेंटेस तोड़ा बड़ा है लेकिन हम प्रेक्टेस करते हैं और प्रेक्टेस सा हर चीज सम्माव है तो भारत की जलवाईव अलग होगी अबदान नहीं लगा तो चल जाएगा भारत की जलवाईव अलग नहीं होगी भारत की जलवाईव कैसे अलग नहीं होगी तो मैं मापी चाहते हूं कि बैक्ग्राउंड थोड़ी सी आवा जा रही है क्योंकि पीछे चिलियों को घुंसला है इसलिए आवा जा रहे हैं तो इसको कंट्रोल भी निकर सकते हैं कि किसी का घर जब हम बना नहीं सकते तो इसलिए थोड़ी सी आव जाएगी तो आप थोड़ा से डिस्टर्ब नहीं होना इस प्रकार कर सकते नाम अच्छा होगा उसका नाम अच्छा होगा लगाइस या हर का यूज कर सकते हैं कि लियर निया so अपन करते हैं her name will be good उसका नाम अच्छा नहीं होगा her name will not be good क्या उसका नाम अच्छा होगा will her name be good क्या उसका नाम अच्छा नहीं होगा will her name not be good उसका अच्छा नाम कैसे होगा how will her name be good उसका नाम कैसे अच्छा नहीं होगा लेडर how will her name not be old some practice कर सकते हैं इसकी आसानी से रम लेते हम द्यालू होंगे के थे हम वी की साथ क्या लागता है अम यह झालता है हम द्यालू होंगे वी शैल वी काइंड हम द्यालू नहीं होंगे वी शैल नॉट वी काइंड क्या हम द्यालू नहीं होंगे शैल वी काइंड क्या हम द्यालू नहीं होंगे शैल वी नॉट काइंड हम द्यालू कैसे होंगे हाउ शैल वी काइंड हम द्यालू कैसे नहीं होंग house shall not be kindly easier फिल लेते हैं घर नया होगा house will be good घर नया नहीं होगा house will not be good क्या घर नया होगा will house be good क्या घर नया नहीं होगा will house not be good घर कब नया होगा when will house be good घर कब नया नहीं होगा when will house not be good बाय दयाल होगा he will be kind he will not be kind क्या वै द्यालू होगा will he be kind वै द्यालू क्यों होगा why will he be kind वै द्यालू क्यों नहीं होगा why will he not be kind तो इस प्रकार हम practice कर सकते हैं धोड़ा से जल्दी हो गया बट आप आराम से घर पर कन्ना बैठ कर ओके यह सब practice काई खेले जितनी आप practice कर गए उतनी आपकी speed बढ़ेगी ok so Monday हम start करेंगे practice से start करेंगे और practice रहेगी mixed sentences की present, past and future हमने खतम कर लिए हैं आज Saturday की class में sorry Friday की class में और अब हमें Monday से अच्छी practice करने हैं लगवग तीन चार धरम practice करेंगे उसके बाद हम to have present पढ़ेंगे और present, past and future भी हम पढ़ेंगे लेकिन हमारा सबसे पहले practice करेंगे कि हम जितनी practice करेंगे उतना जादा आपको benefit होगा, आपको वीडियो लेक्चर कैसा लगा प्लीज टेल में comment box and if you not subscribe this channel till now, so please subscribe this channel and press the bell icon sorry मैंने अंग्रीजी में बोल दिया actually क्या है, मैं पशले दो साल से, एक से देड़ साल से मैं English में blocks बना रहा हूं और English में video बनाता था और अभी बनाता हूं blocks मैंने आप अभी तक बताया नहीं आपने blocks के बारे में English में blocks बनाता हूं तो मुझे एक से देड़ साल की practice है हिंदी की मुझे practice ज्यादा है नहीं अभी दो हफ्ते से मैं हिंदी में video बनाना start किया है that's why I have habit of English language मुझे इंग्लिस की आदब पढ़ गई है तो यदि आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो please चैनल को subscribe करें और यदि आप नए हैं तो करपा introduction video के starting से video देखें ताकि आप अच्छी एंग्लिसी बोल सकें तो आज के लिए इतना ही Monday को मिलते हैं Thanks for watching